Kejriwal के लिए नेताओं का उपवास, बीजेपी ने नेताओं को दिया मुंहतोड़ जवाब। केजरीवाल के बिना ही चुनावी कैंपेन शुरू, बीजेपी के वार से बौखलाई आतिशी मार्लेना। नमस्कार, मैं हूं साइमा और आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट। दिल्ली की सियासत में इस वक्त कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से ही दिल्ली में सियासी उठापटक जारी है और अलग-अलग तरह से आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल के समर्थन में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन उसका भी कोई खास रिस्पॉन्स आम आदमी पार्टी को मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है और जनता इनके विरोध प्रदर्शन में जाना भी पसंद नहीं कर रही है, जिसकी वजह से आम आदमी पार्टी की तरफ से जो भी प्लान किया जाता है वो पूरी तरह से फेल हो जाता है और उस पर पानी फिर जाता है। अब एक बार फिर से कुछ ऐसा ही हुआ है जिसकी वजह से अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ गई हैं और बीजेपी के हाथ एक बहुत बड़ा मुद्दा लग गया है। इसी की वजह से आम आदमी पार्टी की मंत्री आतिशी मार्लेना बुरी तरीके से बौखला गई हैं। एक तरफ तो अरविंद केजरीवाल को लेकर बवाल मचा हुआ है, तो वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी ने केजरीवाल के बिना ही चुनावी कैंपेन का आगाज कर दिया है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, चलिए आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं। ईडी की तरफ से गिरफ्तार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी ने 7 अप्रैल को सामूहिक उपवास रखा था, जिसके बाद बीजेपी ने भी जमकर आम आदमी पार्टी को घेरा है और केजरीवाल की पार्टी के मंसूबों पर पानी फेर दिया है। दरअसल दिल्ली में कथित तौर पर हुए शराब घोटाला मामले में आम आदमी पार्टी के संयोजक और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल में हैं। इसे लेकर आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं, दिल्ली के कैबिनेट मंत्रियों और विधायकों ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में जंतर मंतर पर एक दिन का सामूहिक उपवास रखा था। आम आदमी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी पर तानाशाही का आरोप लगाया और कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव में लोग केजरीवाल की गिरफ्तारी का जवाब अपने वोटों से देंगे। आम आदमी पार्टी के विरोध प्रदर्शन में दिल्ली विधानसभा अध्यक्ष रामनिवास गोयल, उपाध्यक्ष राखी बिरला, कैबिनेट मंत्री गोपाल राय, सौरभ भारद्वाज, आतिशी, कैलाश गहलोत और इमरान हुसैन के साथ ही राज्यसभा सांसद संजय सिंह और मेयर शैली ओबराय तो नजर आए, लेकिन यहां से सुनीता केजरीवाल ही नदारद रहीं और कहीं पर भी वो नजर नहीं आई। जिसके बाद सुनीता केजरीवाल को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या वो संजय सिंह के वापस आने से खुश नहीं है? क्या उनके मुख्यमंत्री बनने के सपने के बीच में अब संजय सिंह आ गए हैं? एक तरफ तो ये सवाल उठ रहे हैं तो दूसरी तरफ दिल्ली की मंत्री आतिशी ने भाजपा पर तानाशाही का गंभीर आरोप लगाया और दावा किया कि आपका उपवास भाजपा की रातों की नींद हराम कर देगा। केजरीवाल की गिरफ्तारी बीजेपी के ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। आजादी से पहले एक महात्मा के अनशन ने भारत में ब्रिटिश शासन की नींव हिला दी थी और आम आदमी पार्टी का ये उपवास भाजपा के तानाशाह शासक की नींद उड़ा देगा। ये देश अब जाग चुका है, तानाशाह का अंत निकट है। इतना ही नहीं, आतिशी ने आगे कहा कि झूठे गवाहों की मदद से एक निर्दोष व्यक्ति को फर्जी मामले में जेल में डाल दिया गया है। केजरीवाल के समर्थन में देश ही नहीं दुनिया में भी जगह-जगह विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। ये हमारे लिए बड़ी उपलब्धि है। तानाशाही सरकार के खिलाफ हमारा संदेश लोगों तक पहुंच रहा है। असली शराब घोटाला तो बीजेपी ने किया है और उसके मनी ट्रेल का भी पता चल गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई, प्रवर्तन निदेशालय ईडी और आयकर यानी आईटी विभाग को भाजपा नेताओं के खिलाफ जांच करनी चाहिए। आतिशी मार्लेना यहीं पर नहीं रुकती हैं, वो आगे कहती हैं कि पार्टी के स्वयंसेवक अब घर-घर जाकर आपका संदेश फैलाएंगे। संजय सिंह ने इस पूरे मामले में कहा कि जांच कर रही सीबीआई और ईडी के चार सौ छप्पन गवाहों में से केवल चार ने ही आपके राष्ट्रीय संयोजक के नाम का उल्लेख किया था। उन्होंने आगे कहा कि लोग अच्छी तरह जानते हैं कि इन गवाहों ने किस परिस्थिति में केजरीवाल का नाम लिया है। दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने भी इसमें अपना मौका नहीं छोड़ा और कहा कि पार्टी अब दो हज़ार ग्यारह-बारह में किए गए विरोध प्रदर्शन के तरीके पर वापस आ गई है। लोग देश के लिए गीत गाने के लिए एक साथ आए हैं, उपवास रखा। भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार की उल्टी गिनती अब शुरू हो चुकी है और लोगों में काफी गुस्सा है। लोग इस बात से दुखी हैं कि उनके द्वारा चुने गए सीएम को कैसे जेल में डाल दिया गया। बीजेपी हर दिन सीएम को निशाना बना सकती है, लेकिन इससे उन्हें कम वोट ही मिल रहे हैं। दिल्ली विधानसभा अध्यक्ष रामनिवास गोयल ने कहा कि ये लड़ाई अब चुनी हुई सरकारों के विधायकों को खरीदकर सरकारें गिराने वालों के खिलाफ शुरू हो गई है। भाजपा सत्ता की भूखी है और वो चुनाव हारने के बाद पांच साल तक इंतजार भी नहीं कर सकते। हम भारत के संविधान की रक्षा कर सकते हैं। वो आपको तोड़ना चाहते थे, लेकिन हम मजबूत हो गए हैं। मेयर शैली ओबराय ने कहा कि जनता तानाशाही रवैये का जवाब देगी। अब ये स्पष्ट हो गया है कि केवल केजरीवाल ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टक्कर दे सकते हैं। बीजेपी बौखला गई है, उन्हें लगा कि सीएम को गिरफ्तार करने से पार्टी बिखर जाएगी। हम इसी व्रत के साथ प्रार्थना कर रहे हैं कि केजरीवाल जल्द रिहा हो। लोगों को अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा और कल्याण देना कोई अपराध नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कड़ा प्रहार किया है। उन्होंने कहा है कि केजरीवाल कई भ्रष्टाचार घोटालों में लिप्त हैं।
बेहतर होता कि केजरीवाल की पार्टी सामूहिक उपवास का सहारा लेने की बजाय सामूहिक रूप से भ्रष्टाचार का प्रायश्चित करती। भाजपा के कपिल मिश्रा ने भी कहा कि केजरीवाल धोखेबाज है और राजनीति में आने से पहले उन्होंने जो वादा किया था उसके ठीक विपरीत काम कर रहे हैं। केजरीवाल के पापों का पश्चाताप एक दिन के उपवास से नहीं होगा, क्योंकि पूरी पार्टी ने इतने पाप किए हैं कि जीवन भर के उपवास से भी उन्हें मुक्ति नहीं मिलेगी। इतना ही नहीं, भ्रष्टाचार के मुद्दे पर घेरने की रणनीति के तहत भाजपा ने आपके खिलाफ शराब से शीश महल अभियान चलाया। कैनॉट प्लेस में भ्रष्टाचार के शीश महल का बड़ा मॉडल रखा गया और केजरीवाल, manish sisodia, संजय सिंह का चित्र लगाकर जमकर विरोध हुआ। अभियान में भाजपा ने अपनी पूरी फौज को एक मंच पर उतार दिया। इस मौके पर प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने केजरीवाल के साथ ही बाकी आप नेताओं पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि ये शीश महल भ्रष्टाचार का ताजमहल है जो दिल्ली के टैक्स पेयर्स की गाढ़ी कमाई का पैसा है। शराब से शीश महल तक का सफर अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली वालों को लूट कर तय किया है। सचदेवा यहीं पर नहीं रुकते हैं, वो आगे कहते हैं कि बेहतर होता कि आप सामूहिक उपवास की जगह सामूहिक पश्चाताप करती। प्रदेश भाजपा से प्रभारी डॉक्टर अलका गुर्जर ने कहा कि शराब से शीश महल तक का सफर किसी आम आदमी का नहीं बल्कि खास आदमी का होता है। प्रदेश भाजपा सचिव BansuriSwaraj ने कहा कि आप बनावटी सहानुभूति लेने की मुहिम में है। दिल्ली की जनता है सब समझ चुकी है और जिस प्रकार से दिल्ली के युवाओं को नशे में धकेलने और महिलाओं के खिलाफ जाकर शराब के ठेका खुले, इसका जवाब जनता आने वाले चुनाव में देने को तैयार है। केजरीवाल की प्रत्येक चोट का जवाब दिल्ली वासी आपको चुनाव में सातों सीटों पर चित करके देंगे। इतना ही नहीं, मंच का संचालन कर रहे कार्यालय मंत्री ब्रजेश राय और मीडिया प्रमुख प्रवीण शंकर कपूर ने भी कहा कि पहले रामलीला मैदान में केजरीवाल के समर्थन में रैली बुलाई गई थी, पूरा मैदान खाली रहा। भाजपा नेता कपिल मिश्रा ने कहा कि केजरीवाल दिल्ली ही नहीं बल्कि देश भर के सबसे झूठे मुख्यमंत्री हैं। भाजपा प्रवक्ता संजय मयूख ने कहा कि जिन्होंने अपना होने का दावा किया उन्होंने दिल्ली को लूटने का काम किया। जिस प्रकार उपवास करने का नाटक केजरीवाल की टीम कर रही है उसको देखते हुए दिल्ली पूरी तरह से ठगी हुई महसूस कर रही है। शाजिया इल्मी ने कहा कि आप स्वराज से शुरू होकर शराब पर खत्म हुई है। प्रदेश भाजपा महामंत्री कमलजीत सहरावत ने कहा कि दिल्ली में घर घर पानी नहीं पहुंचा, शराब का ठेका खोल जरूर पहुंचा दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ AamAdmiParty के नेता आतिशी मार्लेना ने ईडी से सवाल किया कि आखिर बीजेपी को ईडी ने सम्मन अभी तक क्यों नहीं भेजा है। एक तरफ तो ये पूरा मामला चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ AamAdmiParty ने लोकसभा चुनाव को लेकर अपना चुनावी कैंपेन भी लॉन्च कर दिया है।
जेल का जवाब वोट से नाम के इस कैंपेन के तहत आपने कई जगह पर पोस्टर लगाए हैं। आपकी तरफ से जो पोस्टर जारी किया गया है उसमें अरविंद केजरीवाल को जेल के अंदर दिखाया गया है। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक यानी अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं वो अभी तिहाड़ जेल में बंद हैं। आपने जेल में बंद सीएम को ही अपने कैंपेन का हिस्सा बनाया है और पोस्टर में उन्हें ही जेल की सलाखों के पीछे दिखाया गया है। इस कैंपेन को लॉन्च करने के बाद आप नेताओं ने कहा है कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम केजरीवाल के मिशन को आगे बढ़ाएं। हमने एक कैंपेन लॉन्च किया है, इस कैंपेन का नाम जेल का जवाब वोट से है। जिस दिन मत डाले जाएंगे उस दिन जेल का जवाब मिल जाएगा। इस कैंपेन के तहत हम सभी मोहल्ले में एक एक घर जाकर जनता से बात करेंगे, हम संघर्ष करेंगे और जेल का जवाब वोट से देंगे। आप नेता गोपाल राय ने कहा है कि हर व्यक्ति की जुबान पर एक सवाल था कि जब अरविंद केजरीवाल जेल चले गए तो उनके बिना चुनावी अभियान कैसे चलेगा। जो लोग अरविंद केजरीवाल से प्यार करते हैं उनकी जिम्मेदारी है कि वो केजरीवाल के लिए काम करें। 25 मई को इस आंदोलन का समापन होगा। अगर आपको लगता है कि आपके लिए अरविंद केजरीवाल ने कुछ भी किया है तो आप वोट की चोट दें। एक तरफ जहां पार्टी ने अपना चुनावी कैंपेन लॉन्च कर दिया है तो वहीं दूसरी तरफ ये भी साफ हो गया है कि आप नेता आतिशी मार्लेना असम में 3 दिनों तक चुनाव प्रचार करेंगी। जानकारी के मुताबिक आतिशी डिब्रूगढ़, सोनितपुर और दुलियाजान लोकसभा सीट पर आप प्रत्याशी के लिए जनता से वोट मांगेंगी और इन सीटों पर पहले चरण में चुनाव होने हैं। आप सांसद संजय सिंह ने भी आरोप लगाया है कि बीजेपी और केंद्र सरकार ने सुनियोजित तरीके से लाखों करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार किया है। संजय सिंह ने यह भी दावा किया है कि यह भ्रष्टाचार इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए किया गया। आप सांसद ने कहा कि नियमों में बदलाव किया गया, हजारों करोड़ रुपए की टैक्स की छूट दी गई, कई कंपनियों को ठेका दे दिया गया और ये सब कुछ पर्दे के पीछे चल रहा था। संजय सिंह ने यह भी दावा किया कि वैसे 33 कंपनियां जिन्हें 7 साल में 1 लाख करोड़ रुपए का घाटा हुआ है, उन कंपनियों ने 450 करोड़ रुपए का चंदा बीजेपी को दिया है। यानी कुल मिलाकर के आम आदमी पार्टी जो भी दांव चलने की कोशिश करती है वो उस पर ही उल्टा पड़ जाता है, ये कहना गलत नहीं होगा और उसका सीधा फायदा किसी और को नहीं बीजेपी को होता है। वैसे इस पूरी रिपोर्ट को लेकर आपका क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए capital tv के साथ। नमस्कार।